दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चंद्रयान तीन पर दिखाइए अपना ज्ञान। आपका पहला सवाल है, चंद्रयान तीन मिशन की कुल लागत कितनी है? ए 600 करोड़ रुपए, बी 250 करोड़ रुपए, सी 315 करोड़ रुपए, डी 615 करोड़ रुपए। आपका सही उत्तर है डी 615 करोड़ रुपए। आपका अगला सवाल है, कौन सा देश चंद्रमा पर सफलतापूर्वक अंतरिक्ष यान उतारने वाला चौथा देश है? ए चीन, बी भारत, सी रूस, डी यूएसए। आपका सही उत्तर है बी भारत। आपका अगला सवाल है, चंद्रयान तीन की लॉन्चिंग किस केंद्र से की गई? ए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र, बी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सी विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, डी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। आपका सही उत्तर है बी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। आपका अगला सवाल है, चंद्रयान तीन की लॉन्चिंग कब हुई थी? ए 16 जुलाई 2023, बी 14 जुलाई 2023, सी 27 जुलाई 2023, डी 7 अगस्त 2023। आपका सही उत्तर है बी 14 जुलाई 2023। आपका अगला सवाल है, चंद्रमा की सतह पर धूल को क्या कहते हैं? A regolith, B monolith, C haemolith, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है ए रेजोलिथ। आपका अगला सवाल है, चंद्रयान तीन में लैंडर और रोवर कौन से वैज्ञानिक उपकरणों से लैस हैं? ए भूतल विज्ञान उपकरण, बी वायुमंडलीय विज्ञान उपकरण, सी जल विज्ञान उपकरण, डी उपरोक्त सभी। आपका सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। आपका अगला सवाल है, चंद्रयान तीन का डिजाइन किसने किया? ए इसरो, बी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सी विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, डी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। आपका सही उत्तर है ए इसरो। आपका अगला सवाल है, चंद्रयान तीन मिशन के रोवर का नाम क्या है? A Vikram, B Pragyan, C Bhim, D Dhruv. आपका सही उत्तर है बी प्रज्ञान।